हाय गाइस, आज मैं आपके साथ एकदम नए अंदाज से एक पालक का रेसिपी शेयर करूंगी। ये रेसिपी मैं मेरा दादी से सीखी हूँ। ये टेस्ट के साथ बहुत ही हेल्दी होता है और बनाएंगे एकदम नए अंदाज से। तो देखते हैं रेसिपी कैसे बनता है। तो यहाँ पे बहुत सारा सब्जी के साथ पालक ली हूँ। पालक का जड़ हटा कर इसको अच्छा से साफ करके रखी हूँ। और देखिए छोटा-छोटा पालक का पत्ता है यहाँ पे। आप कोशिश कीजिएगा छोटा पत्ता लेने के लिए। बड़ा पत्ता से भी ये रेसिपी बन जाता है, लेकिन बड़ा पत्ता में थोड़ा सा कड़वापन रहता है। आधा कप मटर, हरा मटर और बहुत सारा सब्जी जैसे मूली, इसको हम लंबा शेप में कट कर लिए हैं। एक छोटा सा गाजर, उसको भी हम लंबा शेप में कट कर लिए हैं। कद्दू, ये कद्दू को थोड़ा सा बड़ा बड़ा शेप में कट किए हैं। बैंगन, आधा बैंगन डाली हूँ यहाँ पे, शेप थोड़ा सा बड़ा रखिएगा। पाँच छः बीन्स, उसको भी लंबा में कट कर लिए हैं। एक आलू मीडियम साइज का और कुछ गोभी। तो सारे सब्जी को बड़ा बड़ा शेप में हम कट कर ली हूँ। आप चाहे तो कोई भी साइज और शेप कर सकते हैं और आपके पास जो भी वेजिटेबल अवेलेबल हो वो आप यूज़ कर सकते हैं। एक कढ़ाई गरम कर लेंगे, इसमें डाल देंगे थ्री टेबलस्पून मूंग की दाल। मूंग की दाल को हल्का सा रोस्ट करना है, बहुत ज़्यादा रोस्ट मत कीजिएगा। दाल को हल्का सा ही रोस्ट करें, ज़्यादा रोस्ट करने से दाल पकेगा नहीं। तो देखिए हल्का सा रोस्ट यहाँ पे हो गया है। हल्का रोस्ट करने के बाद ये मूंग की दाल को एक कटोरी में हम निकाल लेंगे। दाल को दो तीन बार पानी देके अच्छा से वॉश करना है, क्योंकि दाल में कभी-कभी बहुत सारा गंदगी रहता है, और एक छन्नी में छान के रख देंगे। अभी सेम कढ़ाई में दो टेबलस्पून हम सरसों का ऑयल डाल देंगे। आप चाहे तो रिफाइन ऑयल से भी ये बना सकते हैं। अभी ये तेल में हम फ्राई कर लेंगे बड़ी। ये उड़द दाल का बड़ी है, ये मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाता है। अगर आपके पास ये ना हो तो आप बिना बड़ी का भी बना सकते हैं, लेकिन बड़ी से ये रेसिपी और भी ज़्यादा टेस्ट होता है। तो आप कोई भी बड़ी ले सकते हैं, मार्केट में बहुत टाइप का बड़ी मिलता है। तो इसको हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे, एकदम बहुत फ्राई नहीं करेंगे, हल्का गोल्डन होने तक इसको हम फ्राई कर लेंगे। और फ्राई करने के बाद इसको निकाल के एक प्लेट में रख देंगे। देखिए हल्का गोल्डन हो गया है ये बड़ी। ज़्यादा फ्राई करने से ये बड़ी अच्छा से पकेगा नहीं, तो इसको हल्का ही आप फ्राई कीजिए।
अभी वही तेल में एक सूखी लाल मिर्च डाल देंगे, इसको हल्का सा रोस्ट होने देंगे और इसमें डाल देंगे एक चम्मच पाँच फोरन। पाँच फोरन पाँच टाइप का सेम क्वांटिटी में मसाला मिक्स करके बनाया जाता है। तो इसमें जीरा, सौंफ, कलौंजी, राई और मेथी दाना लेके मिक्स करके पाँच फोरन बनता है। तो इसमें डाल देंगे हम तेज़पत्ता दो और वन फोर्थ टीस्पून हींग और इसको अच्छा से मिक्स कर लेंगे। हल्का सा इसमें से जब खुशबू आएगा तब इसमें डाल देंगे सारा सब्जी जो हम कट करके रख दिए थे। तो हींग आप ज़रूर डालिए, हींग से ये रेसिपी का एक अलग सा ही फ्लेवर आता है। सब्जी को अच्छा से मिक्स कर लेंगे अच्छा से और इसमें डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। नमक और हल्दी के साथ सब्जी को अच्छा से मिक्स कर लेंगे और डाल देंगे मूंग की दाल जिसे हम धो के रख दिए थे। इसे भी डाल के अच्छा से मिक्स करना है सब्जी के साथ। मूंग की दाल को हम भिगो के रख दिए थे, जैसे कि मूंग की दाल अच्छा से पक जाए। अभी ढक्कन डाल के हम 10 मिनट तक मूंग की दाल को पकाने के लिए रख देंगे। अभी 10 मिनट के बाद ढक्कन खोल देंगे। देखिए सब्जी हल्का से पक गया है और मूंग की दाल भी हल्का सा सॉफ्ट हो गया है। अभी इसमें डाल देंगे मटर। मटर हम पहले नहीं डाले थे क्योंकि मटर पहले डालने से एकदम गल जाता है, तो इसलिए हम बाद में डाले हैं। और डाल देंगे दाल की बड़ी जो फ्राई करके रख दिए थे। और डाल देंगे इसमें सारा पालक। पालक को कट करके नहीं डालेंगे, पालक को ऐसे ही गोटा डाल देंगे। और सारा सब्जी के साथ पालक को अच्छा से मिक्स करना है और ढक के पकाना है अभी five to seven minute. Five to seven minute ढक के पकाते समय पालक से बहुत सारा पानी निकलेगा, तो उसी से ही दाल और सब्जी पक जाएगा। तो फाइव टू सेवन मिनट के बाद आप देखिए पालक भी सॉफ्ट हो गया है और सब्जी भी बहुत अच्छा से पक गया है और जो बड़ी भी हम डाले थे वो भी सॉफ्ट हो गया है। तो सारा चीज़ के साथ अच्छा से अभी मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे 80% मेरा सब्जी पक गया है। अभी इसमें डाल देंगे कुछ हरी मिर्च। हरी मिर्च बाद में डालने से सब्जी में तीखा कम होता है और हरी मिर्च का एक फ्लेवर भी बहुत अच्छा रहता है। डाल दिए हैं एक टीस्पून भुना हुआ जीरा, अच्छा से मिक्स कर लेंगे और डाल देंगे एक कप पानी। पानी मिला के अच्छा से मिक्स करना है। अभी एक मिनट के लिए ऐसे ही हम फ्राई करेंगे। आप देखिए पानी देने के बाद ग्रेवी हल्का सा पतला दिख रहा है, तो इसके लिए इसमें हम डालेंगे एक टीस्पून गेहूँ का आटा। ये मेरा दादी हमेशा ही यूज़ करते हैं कोई ग्रेवी बनाते समय, क्योंकि इसमें हम ज़्यादा मसाला नहीं डाले थे, बहुत ही कम मसाला यूज़ किए हैं। और ये गेहूँ का आटा से इसका ग्रेवी में हल्का सा गाढ़ापन आएगा। ढक के हम दो तीन मिनट पकाएंगे।
दो मिनट के बाद ढक्कन खोलने के बाद देखिए ग्रेवी हल्का गाढ़ा हो गया है। तो गेहूं का आटा से आप कोई भी रेसिपी गाढ़ा करने के लिए डाल सकते हैं। डाल देंगे आधा चम्मच चीनी। चीनी से टेस्ट का बैलेंस आता है, हम हमेशा ही बोलते हैं। आप थोड़ा सा कोई भी रेसिपी में चीनी डालिएगा तो टेस्ट का बैलेंस आएगा उसमें। और देखिए बहुत अच्छा सा बनके रेडी हो गया है ये पालक का एक एकदम यूनिक सा रेसिपी। तो ये रेसिपी बनाने के लिए बहुत कम तेल का यूज़ होता है और बहुत कम मसाला का यूज़ होता है और बहुत सारा सब्जी के साथ ये रेसिपी बनता है बोल के ये बहुत ही हेल्दी एक रेसिपी बन के रेडी हो जाता है। इसे आप चावल रोटी किसी के साथ भी खा सकते हैं। मैं यहाँ पे चावल के साथ कुछ नारियल का पकौड़े के साथ सब्जी सर्व कर दी हूँ। नारियल का पकौड़ा का रेसिपी आपको आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप चेक कर सकते हैं। रेसिपी अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल पे नए आए तो सब्सक्राइब किए बगैर मत जाइए। Thank you.